Ntpc C B T exam को लेकर सोशल मीडिया साइट पे एक पोस्ट काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से वायरल हो रहा है, जिसमें बताया जा रहा है कि R R B N T P C C B T का एग्जाम जो है तेरह मार्च से जारी होगा। तो क्या कुछ इस खबर की सच्चाई है, इस वीडियो में हम जानते हैं।
तो यही वो नोटिस है जो कि सोशल मीडिया साइट पे वायरल हो रहा है। इस नोटिस को आप गौर से देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है Government of India, Ministry of Railway, Railway Recruitment Board, requirement for the non technical popular category N T P C post against C E N number zero one oblique दो हज़ार उन्नीस, notice for first stage C B T exam. तो ये जो पोस्ट है काफ़ी ज़्यादा वायरल है। इसमें ये भी दिखाया जा रहा है कि आपका जो पास डाउनलोड करने का जो डेट है एस सी एस टी के लिए वो बताया जा रहा है तेरह मार्च, और साथ ही नीचे दिखाया जा रहा है कि ई कॉल लेटर जो है आपका डाउनलोड होने लगेगा एग्जाम के चार दिन पहले। इसके साथ ही इसमें यह भी बताया गया है, आप नीचे अगर आते हैं तो यहाँ देख पा रहे होंगे कि मॉक टेस्ट का जो लिंक है वो एक्टिवेट हो जाएगा सत्रह मार्च को, और अट्ठाईस मार्च से लेके तीस अप्रैल के बीच में एग्जाम होगा। तो इस खबर में कितनी सच्चाई है ये आपको बता दें। आपको इसकी जानकारी के लिए हमने R R B N T P C के जितने वेबसाइट है उस पर विजिट किए और देखा कि वहाँ पे ऐसी कोई नोटिस आई है कि नहीं। चलिए हम आपको सीधे लिए चलते हैं उन वेबसाइटों पे। तो इसके लिए हमने सबसे पहले Rrb चंडीगढ़ के वेबसाइट पे आए और यहाँ पे नोटिस में चेक किया कि ऐसी कोई खबर आई है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे जो लास्ट अपडेट हुई है वो हुई है उनतीस ग्यारह को, और ये भी जो है provisional panel for the post A L P technician के लिए है। इससे पहले बारह ग्यारह को नोटिस आई थी, वो जे ई ए के लिए था। यानी कि लेटेस्ट में कोई नोटिफिकेशन फिलहाल Rrb चंडीगढ़ की वेबसाइट पे तो है नहीं उपलब्ध। इसके बाद हम Rrb भोपाल का वेबसाइट पे आ गए, यहाँ भी हमने देखा लास्ट नोटिस जो है वो आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पे भी लास्ट नोटिस जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेके है। ये ई कॉल लेटर ये आपका है जे ई का। तो यहाँ पे भी आप ऐसी कोई वैकेंसी नहीं देख पा रहे। इसके अलावा देखिए यहाँ पे click here for the view of second stage C B T score for document verification, ये भी आपका ए एल पी का है। तो Rrb भोपाल पे भी ऐसी कोई नोटिस आई नहीं है। इसके बाद हम और भी Rrb के वेबसाइट है उन पे जाके देखें, जैसे कि आपको दिखा पा रहे हैं हम, ये Rrb कोलकाता का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ भी आखिरी जो पोस्ट हुई है ये देख पा रहे होंगे आपका दस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस का सबसे लेटेस्ट पोस्ट है। और ये जो पोस्ट है ये प्रोविजनल पैनल लिस्ट के लिए है, जो कि Alp के एग्ज़ाम के लिए जो पैनल तैयार हुए थे उसका है। तो यहाँ पे RRB Ntpc एग्ज़ाम को लेकर किसी भी हमने और भी कई सारे ऑफिशियल वेबसाइट चेक किए, किसी भी वेबसाइट पे जो जितने भी सोलह सत्रह वेबसाइट है Rrb के और आरआरसी, उन सबको चेक किया, किसी पे ऐसी कोई नोटिफिकेशन नहीं है। यानी कि ये जो आप नोटिस देख पा रहे हैं, हमारी जानकारी में ये पूरी तरह से फेक है। यानी कि ऐसी कोई भी ओरिजिनल पोस्ट RRB NtpC की तरफ से नहीं जारी किया गया, ये बिल्कुल फेक है। RRB Ntpc की तरफ से ऐसी कोई भी नोटिस जारी नहीं किया गया, यानी कि ये जो नोटिस था ये बिल्कुल फेक साबित हुआ। तो आपके नज़र में कोई और भी ऐसी कोई वायरल पोस्ट है या कुछ भी जानकारी आप जानना चाहते हैं तो आप हमें लिख सकते हैं Bihar delegation at the rate Gmail dot com पर। हम आपको खबर की पूरी सच्चाई बताने की कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।